उगे छे सुर्की भरी रविम्रुदू है मन्तनों पूर्वमाई बूरू छे नब स्वच्छ स्वच्छ दिसती एके नथी वादली ठंडों हीम बर्यों वहे अनिलशों उच्छाहने प्रेरतों जे उच्छाह बरी दिसे शुक उडी गाता मिठांगी तडा मधुर समय तेवे खेत रेशे लडीना रमत क्रुशिवलोना बाल नाना करे छे कमलवत गणिने बाल ना गाल राता रवी निज कर तैनी उपरे फेर एछे व्रुत माता अने तात ता पेछे सगडी करी अहों के वों सुखी जोडूं करताए निर्म्यूं दिसे त्या दूल दूर नजरे उडती पड़े छे ने अश्व उपर चड़ी नर कोई आवे तोले वली मुखविकासी उभा रहे ने ते अश्वने कुतुहले सहुबाल जोता दीमे उठी शिथिल करने नेत्रनी पास राखी रुत्था माता नयन नबला फेरवीने जुए छे नेते नोए प्रियपती हजु शांत बैसी रहीने जोता गातों सगड़ी परनों देवता फेरवे छे त्यां तो आवी पहुंचयोए अश्वसा थे युवान त्यां कुरुषिक ए उठी त्यारे आवो बापु कही युभो लागी छे मुझने त्रुषा जलजरी दे तुमने बोलिने अश्वे थी उतरी वान उबिने चारे दिशा जुए मीठो छे रस भाई शे लडी तनों एवुंदया थी कही माता चाली युवान ने नई गई जाचे उबिशे लडी प्यालू उपाडी उबिशे लडी पास माता छूरी वती जरिक कातली एक काती त्यां सेर छूटी रसनी भरी पात्र देवा ने कई विचार कर तो नर ते गयो पी बीजू प्यालू भरी देने हजू छे मुझ नेत्रुशा कही ने पात्र यूवाने माता ना करमा दर्यू कापी कापी फरी फरी अरे कातली शे लडी नी एके बिन्दू पणर सतनू के महावा पडे ना शूको प्यो छे प्रभु मुझ परे आँख मा सुलावी बोली माता वली फरी छुरी भोकती शे लडी मा रसही न धरा थै छे दयाही न थयोन रुपा नहीं तो आप ना बने आवो बोली माता फरी रडी एवु यूवान सुनता चमकी गयोने माता तने पग पड़ी उठीने कहे छे एहुझ छुन रुप मने करमाफ बाई एहुझ छुन रुप मने करमाफ इश पीतो तो रस मिष्ट हूं प्रभु अरे ता त्यारे जिधार्यों हतुं आलोको सहुद्रव्यवान नती छे एवी धरा छे अही छे तो ये मुझ भाग कई नहीं समों तेहुझ वधारु हवे शामाटे बहुद्रव्य आदनिकनी पासे थिले भू नहीं रसे हवे दे भरिपात्र बाई प्रभु प्रुपाए नकिये बराशे सुखी रहे बाई सुखी रहो सव तमारि तो आशिष मात्र माघ प्यालू उपाडि उबिशे लड़ी पासमाता छूरी वती जरिज कातली एक कापी त्या सेर छूटी रसनी बरिपात्र देवाल बोलो वहे रस अहो छल कावी प्यालू अमना जयमना कथा कावेनू पहु सरस्रिते गान अपनी साबडी रहा हता ये गुजराती साहिते ना एक शिरो मनी कवी सरसी जी तक्तसी जी गोहील हता हता लाठीना राजवी परन्तु एमनू उपनाम हतु कलापी आजे एमनू मूर नाम बुलाई गयो छे अने एमनू उपनाम यादरे गयो छे कलापी एटले मोर अने एमना समय ना एवा एक टहुकता मोर हता कि जने बहुज सरस प्रकृती निकविताओ लखी प्रणई निकविताओ लखी अने प्रभू निकविताओ लखी कलापी नो जन्म 26 जान्युआरी 1845 ना दिवसे थयो अने एमनू अवसान 10 जुन 1100 ना दिवसे एटले कि ए मात्र 26 वस जिव्या छे आटला टोंका आयुष्यमा एटलू मोटू काम करी गया छे ये कदाच एनने आपने विश्व विक्रम कही शक्ये एक 26 वर्ष्णो युवान अने एपन पाछो राजवी ये आटला बदा कावियो लखे अने कावियो पन के वा एमा गजल पन होए एमा कथा काविय पन होए खंड काविय होए उर्मी काविय होए विजी बाजियो एक आश्मीर नो प्रवास एननों पन एक मुस्तक लखे हमिर जी गोहिल जने सोमनात नी सखाते चरी ने बलिदान आपी होतू एनना उपर आखो महा काविय लखवानो प्रयास करे चार सर्ग सुधी लखे पन खरा परन्तु पच्छी एमनों अवसान थता ये अधूरू रही जाए ये स्विटन बॉर्ग नो धर्म विचार पन लखे कांत एमना परम मित्र हता वडिल पन हता मार्ग दर्शक पन हता कांत नू गाम चावंड अने राजवी कवी कलापी नू गाम लाठी ये बहु नजिक नजिक आवे लाचे इटले भारम बार बनने एक बिजाना परिचे मा आवता हता अने बनने एक बिजानी क्रोतियों नू वाचन करता हता केवी कमनसीबी के आवा एक सरस्कवी ये अवसान पामेतिया सुधी एमनों कोई कावे संग्र प्रगट थेओ नो तो त्रण वर्ष पची ओग्लिसो त्रण मा कांत द्वारा कलापी नो केकारव ये शिर्षक थी एमना कावे नो संग्र प्रगट थेओ अने कलापी नो केका रहो आजे पन आटला वर्षो पछी पन इत्टो बदो लोकपरी अचे के गुजराती साहीत ते विशे कशु नहीं जान नारने पन इत्ली तो खबर छे के गुजराती भाषा मां कलापी नामना एक राजवी कवी थे गया अने एमने ट्लू बदो सास लख्यू छे के केटलिक पंतियो तो लोको ना होट उपर लोको नी जीप उपर आवी गई छे डाखला तरीके ते पंखी नी उपर पथरो फैंकता फैंकी दीधो आजे एमने कावे लख्यू अने ये जी ते एमने तमारी यादी एना विश्यनों जे जाजा नजर मारी ठरे यादी भरी तेया आपनी आ बधा कावे ओ एटला बधा लोकपरी ये थेला छे परन्तु आई आजे आपने एमना एक कथा कावे ने माणवाना छे तो आवा कलापी नू एक बहुत सुंदर क अने प्रजाने बहुत चाहे छे परन्तु आग ग्राम माता एमने केम लखवू पड़ियो छे तो जो ए वखते राजाओ क्योड़ू पासे थी कर लेता था अने राजाओ पोते ये वखते परन्तु आजना बड़ा प्रदान की मुख्य प्रदान ने जम आखो रसालों लही ये एकलाज पोते गोडे चरी ने निकड़ी पड़ता हाता अने प्रजानी केवी स्थिती छे एनों जात निरिक्षन करता हाता तो अगर जो ग्राम माता एक कथा कावे छे एक खंड कावे छे अने कलापी ये बहुत सुपेरे खेड़ियो छे ये शरुआत जो शारदूल व अने शर्द रुटू पुरी थेगया पच्छी है मंत रुटू आवे एटले कि दिवारी पच्छी नों समय छे तो शारदूल विक्रिडित जिवा छंदनी अंदर ये आ कथा कावे नों प्तारम भकरे छे उगे छे सुरखी भरी रविम्रुदू है मंत रुटू पूर्वमा भूरू छे नभस्वाच्छ श्वाच्छ दिसती एके नथी वादली मुँवार्थाकार जेम कोई वारताकार पोतानी वारतानी श्वाच्छ कंए अन्यागर कंए他 प्रकुर्वर्शी नों वर्णान कंए ते ते ए समय नी आखे 样 सुरुक भरी रवी शूरिय थे लाल रंग नों तो एक लाल रंग नो सूरिय नो गोडो ये पुर्वनी अंदर उगी रहो छे, नब स्वच्छ छे, आकास स्वच्छ छे, वर्शार तू विती गई छे, शरद तू विती गई छे, एक वादर नथी, आभा खुचो खुच है, ते वखते, ठंडो हीम भर्यो वहे अनिलशो उत उत्सा भरी दिसे, शुक उडी, गाता, मिठा, गीतडा, ये वखते, उत्सा मेवाता वर्ण छे, अनि सरस्थ ठंडो पवन भाई रहो छे, ये वखते, व्रुक्षो उपर बैठेला पोपट, शुकेल पोपट, ये उडे चे, अई थी तहीं, अनि मिठा, मिठा, गीतडा ग गाल राता, रवी निज करते नी उपर फेरवे छे, जो अवे आखी कथा नी शुडवात थाए छे, ये वा समये, शुर्री ना खेतर माँ, खेडूत ना बाळको रमी रहा छे, अनि एमना लाल-लाल गाल, एना उपर सूर्य पोटा ना किरनो थी, किरन रुपी हाद थी, जा अखो कि दर्श कलापी रजु करे छे, वृद्ध माता अने तात तापे छे सगरी करी, अहो के वू सुखी जोड़ू करता इंडे मियू दिसे, ते आगर एक वृद्ध माता छे, अने एक वृद्ध तात, एटले के वृद्ध दोसा छे, एटले के दादा अने दादी छे, अने शियाला नो समय छे, एटला माते सगरी करी ने तापी रहा छे, तापनू करेलू छे, ये जो इने कवी पोते, एटलो राजी पोवन हुभवे छे, क्या हो के वू सुखी जोड़ू करता इंडे मियू दिसे, अटली मोटी उम मरे, पहला तो एट जोड़ू खंडित सरसिते मिठी वातों करे छे, अने शियाला नी सवारे सुर्यो दैना समय ये तापनू करी ने तापी रहा छे, वे त्यां जो होवे पिलिवार्ता शरू धाये छे, त्यां धूर धूर नजरे उड़ती पड़े छे, ने अश्व उपर चडी नर कोई आवे, तोले वरी मुख विकासी उभा रही ने, ते अश्वने कुतु हले सव बाल जोता, त्यां एका एक आएक, आवा सरस्वातारणी अंदर धूर उड़ती देखाये छे, तो धूर शान धी उड़े छे, तो गोड़ा उपर चडी ने एक युवान आविरे हो छे, अने एना कारणे, एक गोड़ कोड़ आविरे हो छे, अने एमना माटे तो गोड़ो पन नवी पस्तू छे, क्या गोड़ो, एक गोड़ा ने जोवा माटे बदा टोड़े वदी जाये छे, अवे एक ते दीमे, उठी, शिथिलकरने, नेत्रनी पास राखी, वृद्धा, माता, नेन नबडा, फेर वीने ज प्रियपती हजू, शांत बैस्नी रही ने, जोता गातो सगरी पर नो देवता फेर वे छे, जो आई पुरुषने स्त्री नू सायुज्ये छे, स्त्री, हम्मेशा कुत्तुहल वारी हो है छे, उमलका वारी हो है छे, एटने स्त्री एक उभी थे गई, अन्ने नेजवाकरी ने जोआ माड़ी के कोई कोई आभी रही हो छे, अन्ने पेजी पाजू पेलो जेन वृद्धपती छे, एतो शांती त्री, गित गातों कातों, बजन गात प्रथा, जो रजवारा नी अंदर बापु के वानी प्रथा हाती, तो राजा ने, तो राजा जेरे गोड़ाव पर चड़ी ने आवे हो छे, तो यहने ए बापु कहीने, एननों संभोधन करे छे, आवकार आपे छे, तो बापु पदारो, तो लागी छे मुझने तुशा, जल जरी दे तु मने बोली ने अश्वे थी उतरी युवान उभीने चारे दिशाए जुए, तो यह जो प्रथा आवे हो छे, तो यह पाचरतियानों स्फोर्ट थासे, परन्दू यह तो अना माटे ते गजाणयों युवान अच्छे, पटे मार्गु छे, तो गोड़ाव प्रजा किटली उधार छे, यह जो कहचे कै argumenter कि नहीं, नहीं, मीड़ों चे रस, शेलडी तionaंयों युवान अधी कही, माता अचाली युवान ने लई गई, जा चेव भीणी शेलडी ए, जाइनों ड़ोग वां वाडवातों, ता इनी लई गई कै ओ, नहीं नहीं, तमने तो रस जर्वा मंडियो, प्यालू बराई गयो, त्याहां सेर छुटी रसनी भरी पात्र देवा, अनि ये पीता पीता पिला एने शू थायू, जे युवानतो एने, एने कईक विचार आयो, इसू विचार आयो, ये आपने पाछर थिये हो, गटस पोर्था से, तो एक जो राजा छे, एटला माटे एनी प्रजाने तुकार्थी बोलावे छे, आम युवान छे, पिला व्रुद्ध छे, परंतु छता एमाजी ने, तू कहीने बोलावे छे, तो भीजू प्यालू भरी देने, हजू छे मुझने तुशा, कहीने पात्र युवाने, माताना कर्मा दर्यू। कहीने नवाई लागे छे, डोशी ने, कहीन दरा थाई छे, दया हीन थायो नुप, नहीं तो ना बने आउ, बोली माता फरी रड़िये, नियाक मासु आवी जाये छे, जरूर कहीक अगटित बन्यू छे, कहां तो आ धर्तिनो रस सुकाई गयो छे, अत्वा तो पजी मारो र आजा, एना में दया नथी रही, ये प्रजा प्रत्ते क्रूर बनी गयो छे, जो एवू ना होए, तो आवू ना बने, अनि एना ये शब्दों सामड़ी ने, एवू युवान सुनता चमकी गयो ने, एवू जचू उन्दूप मने करमाप बाई, एन के वा मंडियो, माता तने इपग पड़ी उठी ने कहे चे, हूँ जचू उन्दूप मने करमाप बाई, ये तरता समझी गयो, क्या आनेक समझन पड़ी गई चे, अन्ने तरता दूख थाये चे, क्या भई, एम आफिमा गिले चे ना चरने पड़ी में, क्ये राजा चू पोते राजा चू, तारी वाज साची चे, क्या मारा मन मां कहीं एवो शंशे उपड़ी होतो, क्या लोगों केटलों को तू कमाये चे, अटलों सरस्ट्रेडी नो पाक ले चे, अन्ने हूँ तो एननों पहुचो टेक्स लोचू, पहुचो एनों कर लोचू, तो ये कह चे, पीतो तो रस हूँ प्रभू, और त्यारेज धारियो हतू, आलों को सहु दर्वेवान नकी चे, ये वी धरा चे हैं, तो ये अमनों केम टेक्स नावदारू, पर अवे गजारे माफी मागे चे, अनि इश्वर नी पर माफी मागे चे, ये मातानी पर माफी मागे चे, अनि पचिय वे कैचे, के रस हवे दे भरी पात्र बाई, प्रभुक रुपाए नकिये भराशे, सुखी रहे बाई, सुखी रहो सव, तमारी तो आशी श्रिमात्र मागू। तमें समझी गया, के राजाना मनमा जारे एक प्रकारनो भैम, एक प्रकारनी शंकाव भी थी प्रजा उपर, एना कारणे आशी रस जर्यो नहीं। तरी एक कापी, बोड़ो वहे रस अहो, चलकावी प्यालू, प्यालू आखो, चलकाई गयू। अगराम माता एक एक एवी सर्च क्रुथी छे, खकाया वे छे, एक राजानो एक शासक्नो प्रजा तरपनो जे कर्ट व्य भाव छे, एनो यंसूचन छे. अने पिजी बाजू, यू सुन्दर रडियामनू वर्णन, प्रकृतिनू वर्णन, भृद्धानू वर्णन, राजानू वर्णन, कराज कलापीनू आस्वानू बहुपन हुई शके छे, चानक के यह मनी राजनिती माँ कही हो छे, के टैक्स उग्रावो जोई है, करवगर चा अने फुलनों रसकस थोड़क चुसीले चे, अने छता फुलने कोई हानी थवा दिता न थी, यहनी सुवास अक्बंध रहे चे, यह रिते करो ग्रावो जुए, आवात अहीं आगर पढ़रद्यू थाई छे, अने राजा एना काराने फुतानी प्रजानी समक्ष नतमस्तक अने एव अखते, खुदरत्नी पन कुरुपा उत्रे चे, अने जेश रेडिक अपपा थी, रस नतो जर्वेक मिंदू पन तेया फरिफी पाचु प्यालू उभराई जाये चे, खलापीनू प्रदान खूब मोटू छे, यहनी वाद करवा बेसिये तो, महिना उना महिना उस अफ़ात करवा माटे नो मने एक बोको मल्यो, बर्त यह सम्मुदाई शिक्षन संधिना उपक्रमे, यह बदल हूं दन्ने तानु को उच्छु